नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर जयमदान और आप सोच रहे होंगे मेरे हाथ में नीबू मिर्ची क्या कर रही है आपको ध्यान है हम कितने सुना करते थे घर के बार नीबू मिर्ची लगा दो तो नजर नहीं लगती इसके पीछे का लॉजिक क्या है पहले के टाइम में लोग अंदिवश्वासी नहीं थे बहुत साइंटिफिक थे लेकिन उसको कुछ चीजों के साथ जोड़ा गया so that people follow it पहले के टाइम में लोग घर की चोखटे चोटी होती थी तो लोग नीबू मिर्ची को टांग दिया करते थे उस ताइम पे बहुत लोगने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ दवाईया नहीं थी तो जब नीबू और मिर्ची को धागे में डाला जाता है तो यह धागा वेट हो जाता है इस धागे से निकलने वाले जो दोनों के अंदर वाइटीमिन C होता है तो जो वाइटीमिन C से आसपास की एयर होती ह इससे मॉस्किटोज, इंसेक्स घर के अंदर नहीं आ पाते थे और क्यूंकि उस टाइम पर लोगों के घर में बहुत प्रोटेक्शन नहीं होता था मिट्टी के घर होते थे, स्टोन्स के घर होते थे तो जानवर, रेप्टायल, सांप वगरा सब घर में घुसाया करते थे तो अगर आपको कभी कोई पॉजनस अनिमल काट ले किसी भी फॉर्म में और अगर वो पॉजन बॉडी में फैनने लगे और आपको चेक करना होगे तो अगर आपको किसी पॉजनस अनिमल ने काटा हो तो आपको पॉडी की नर्व जो है वो नम हो जाती है आपको मिर्ची का जो पाइसी फ्लेवर है यजो निम्बू का खटा फ्लेवर है वो तो तॉजनस एंसेशन फील नहीं कर बाती है तो इसका मतलब आप मुझे एमर्जेंसी और हेल्प चाहिए अगर जबान को मिर्ची लग रही है इसका मतलब कोई ऐसे इंसेक ने डाला है जो बहुत ज़ादा पॉजनस है पर कुछ टाइम स्वेलिंग के बाद यह ठीक हो जाएगा तो इन साइन्टिफिक रिजन्स की वज़े से नेबूग मिर्ची को घर में घर के बाहर टांगा जाता था कि किडे मकॉडे अंदर ना आए और अगर कोई कीडे मकॉडा काट ले तो आप इंस्तेंटली एक रेडी थिंग लाइक फर्स्टेट थिंग आप इसको तोड़ कर क अगर कर ले इसीलिए इसको बार बार ताजे तरीके से टांगा जाता था So we understand कि there is a big difference between superstitious and understanding something with scientific principle I will try to break lot of myths like that to make you understand कि उस समय जो चीजे उती थी उन्दविश्वास नहीं होती थी उनके पीछे logic होता था हमें समझ में नहीं आता तो हम उसको negate कर देते हैं But that's not true But that's not true